Hello guys, good morning. I hope आप सब अच्छे होंगे। So welcome back to the series of confusing words. So आज हम डिस्कस करेंगे Envelop और Envelop, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस रहता है। तो देखिए दोनों के प्रोनाउंसिएशन तो सेम ही है, दोनों को हम बोलेंगे Envelop, लेकिन देखिए यहाँ पर है ई और यहाँ पर ई नहीं रहेगा। सो यहीं इनके स्पेलिंग्स में डिफरेंस है। तो चलिए अब देखते हैं कि इन दोनों का यूज़ कैसे किया जाता है और इनके मीनिंग्स क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम इन दोनों के मीनिंग्स देख लेते हैं। सो Envelop विथ ई की अगर बात करें तो इसका मीनिंग होता है the paper cover for a letter. जो लेटर को, लेटर के लिए जो कवर रहता है ना, जिसको हम Envelop बोलते हैं, तो आपको पता होगा कि वो उस पेपर को पूरी तरह से कवर कर लेता है, राइट। जो Envelop होता है वो पेपर को पूरी तरह से कवर करता है हर एक तरफ से, तो उसी को बोला जाता है Envelop, जो कि एक नाउन होता है। लेकिन अगर बात करें Envelop विदाउट ई की, तो इसका मतलब होता है टू कवर समथिंग और समवन कम्प्लीटली। जब किसी वस्तु को या किसी व्यक्ति को हमने पूरी तरीके से कवर कर लिया है तो ये दिखाने के लिए हम Envelop का यूज़ करते हैं, जो कि हमें क्रिया दर्शाता है। किसी चीज़ को या किसी व्यक्ति को कवर करने की क्रिया दर्शाने के लिए इसका यूज़ होता है, इसीलिए ये एक वर्ब है, राइट। सो यहाँ पर ये एक सिंपल कागज़ का टुकड़ा है जिसको हमने कवर किया है, तो वो एक Envelop नाउन है और यहाँ पर ये जो Envelop है ये कवर करने की क्रिया दर्शाता है, इसीलिए ये एक वर्ब है। तो चलिए जल्दी से इन दोनों के एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं Envelop का एग्जाम्पल, जिसमें पीछे ई लगता है, जिसका मतलब होता है simply paper cover for a letter. तो देखिए they found an envelope on the counter in the kitchen, यानी किचन के काउंटर के ऊपर उन्होंने एक Envelop को देखा, राइट। तो यहाँ पर ये जो Envelop है ये एज अ नाउन यूज हुआ है। सो, अब देखते हैं Envelop विदाउट ई के एग्जाम्पल्स। तो देखिए टू कवर समथिंग और समवन कम्प्लीटली, किसी वस्तु को या व्यक्ति को कम्प्लीटली कवर करने की जो क्रिया होती है इसी को ये दिखाता है और ये हमारा वर्ब होता है। So example, they can cover the face alone और Envelop the entire body. वो सिर्फ अपने फेस को ढक सकते हैं या तो अपनी पूरी बॉडी को भी कवर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये जो Envelop है ये पूरी बॉडी को कवर करने की क्रिया दर्शा रहा है। Next example, the fog enveloped the house. जो फॉग है उसने पूरे घर को ढक दिया है, राइट। सो एनवेलप्ड का मतलब यहाँ पर भी ढक दिया है, तो ढकने की क्रिया दर्शा रहा है। अब देखिए यहाँ पर एनवेलप्ड का यूज़ हुआ है, मतलब कि पीछे ईडी लगा है। तो ये जो वर्ब होता है, हमें पता है कि जो वर्ब होता है वो सेंटेंस का टेंस दिखाता है, राइट। तो सेंटेंस का जो टेंस होता है उसके अकॉर्डिंग इसका जो है कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म या तो थर्ड फॉर्म का हम यूज़ करते हैं। सो ये जो Envelop विदाउट ई होता है ये सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग चेंज होगा, लेकिन Envelop विथ ई जो था, जो हमने लास्ट में देखा, वो एक नाउन था। तो नाउन कभी भी जो है सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग चेंज नहीं होता है, राइट।
सो आई होप आपको आज का वीडियो अच्छे से समझ में आया होगा। और देखिए जो ये Confusing Words की सीरीज़ है उसमें मैं आपके लिए Monday to Friday morning ten o'clock एक नया वीडियो लेकर आती हूँ। सो आपको daily Monday to Friday morning में टेन ओ क्लॉक मेरे साथ जुड़ना है। और देखिए ये जो English होती है इसमें ये जो vocabulary रहते हैं ना वो इसी तरह से हम इम्प्रूव कर सकते हैं। देखिए अगर आप सोचोगे कि मैं एक ही दिन में एक साथ में वन हंड्रेड वर्ड्स को लेकर बैठूँगा और उसको रट लूँगा तो ये बहुत मुश्किल है और शायद से आपको उसमें से फिफ्टी परसेंट वर्ड्स भी बहुत मुश्किल से याद रह पाएंगे। लेकिन जब हम इस तरह से इंस्टॉलमेंट में चीज़ों को याद रखते हैं, यानी डेली थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ते हैं, तो चीज़ें बहुत आसान हो जाती है। So please daily morning ten o'clock आप मेरे साथ जुड़िएगा। आपका इस तरह से जो है थोड़ा-थोड़ा करके पूरी vocabulary आपकी स्ट्रांग होती जाएगी। सो मिलता है दोस्तों कल सुबह मॉर्निंग में टेन ओ क्लॉक एक नए Confusing Words की पेयर के साथ।